से कांग्रेस विधायक हरीश चौधरी को गोली मारने की धमकी ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।
मैं जेल डुबा ने तो बाड़ी होती को देनी मेरे का पोदी ने कौन दे हरीश ने तान मस्काऊं। गोल्टी दुकान होंदे को मोटे हाथ जेल टे दी। तो पिस्तौल टे दी मन लान बड़ा गोल नी टेको नी तो तेरे टांग हेठ को निकल दिया। मेरे बाप को।
नमस्कार, मैं हूँ दिनेश कुमार और आप देख रहे हो सच्ची खबरें। राजस्थान के बाड़मेर ज़िले के बायतू से कांग्रेस पार्टी के विधायक हरीश चौधरी को जान से मारने की धमकी मिली है। गोली मारने का ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। राजस्थान का नया सीएम कौन बनेगा, इस पर राजनीतिक माहौल गर्म है। नए सीएम के चयन को लेकर जयपुर से दिल्ली तक मंथन जारी है। साथ ही बड़े बंदी की खबर भी राजस्थान के राजनीतिक फिजाओं में फैली हुई है। इसी बीच बाड़मेर ज़िले के एक विधायक को गोली मारने की खबर आई है। बाड़मेर ज़िले के बायतू से कांग्रेस विधायक हरीश चौधरी को धमकी मिली है, जिसका ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ऑडियो में एक युवक कह रहा है कि पिस्टल लेकर दो, हरीश चौधरी को गोली मार दूँगा। ऑडियो के सामने आने के बाद बायतू से कांग्रेस विधायक हरीश चौधरी अलर्ट हो गए हैं। तुरंत ही हरीश चौधरी ने धमकी भरे ऑडियो की जानकारी बाड़मेर एसपी दिग्गत आनंद को फ़ोन से दी। हरीश चौधरी को वाई श्रेणी की सुरक्षा मिली हुई है। बायतू में कांग्रेस से भाजपा को हराया था। बाड़मेर ज़िले के बायतू विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी हरीश चौधरी ने भाजपा के प्रत्याशी बालाराम मूंड को 25,101 वोटों से हराया था। भाजपा प्रत्याशी बालाराम मूंड को कुल इक्यावन वोट मिले थे। कांग्रेस प्रत्याशी हरीश चौधरी को कुल छिहत्तर हजार आठ सौ इक्कीस वोट मिले थे। भाजपा नहीं आरएलपी के उम्मीदवार से हुआ संघर्ष। बायतू विधानसभा सीट पर हुए चुनाव में भाजपा प्रत्याशी बालाराम मूंड तीसरे स्थान पर रहे। यहाँ पर आरएलपी का जो असली मुकाबला हरीश चौधरी और उम्मेदाराम बेनीवाल के बीच था, असली मुकाबला हरीश चौधरी और आरएलपी के उम्मीदवार उम्मेदाराम के बीच हुआ। आरएलपी से उम्मेदाराम दूसरे नंबर पर रहे।